बहुजे समाच पाटी से हुए गटबंधन का दर्द अखिलेश यादव अभी तक भूले नहीं है आयोध्या में एक आईक्रम के दोरान जब अखिलेश यादव से 2024 में मायावती से गटबंधन कर सभी विपक्षी दलों के एक जुट होने पर सवाल पूछा किया तो अखिलेश यादव का दर्द खुल कर सामने आ किया और उन्हें बसपा से गटबंधन की चर्चा को चंडू खाने के गप बदाया और साफ कहा कि BJP को हराने के लिए सवाल ये नहीं है कि कौन दल किसके साथ है जनिता BJP को हराने के लिए मस्बूत दल के साथ खड़ी होगी एक कावद है चंडू खाने की गप अरे इतना बड़ा चैनल है क्या चंडू खाने की अब चलाते हो आप लोग अरे कुछ होंवर करो आप जनता बदलाब चाहती है और ये जो समस्य है उसका समदान BJP नहीं कर पाई है आप वही में कह रहा हूं जनता तयार है BJP को हराने के सवाल ये नहीं है कि कौन दल किसके साथ है लेकिन जनता भारती जनता पार्टी को हराने के लिए मजबूत दल के साथ खड़ी हो आप अम्रूह को जिप्टी सीम बिजिश पाठक ने दी बड़ी सौगात स्वास्त सेवाओं को बेहतर करने के लिए जिप्टी सीम बिजिश का ओनलाइन लोकारपन किया इस दौरान भाजपा विधायक भाजपा जिला ध्यक्ष और डियम मौजूद रहे जोया रोड पर स्थित जिला अस्पताल में लगाई गई सीटी स्क्यान मशीन तो स्वास्त सेवाओं में बहतरी का यह आप देख रहे हैं एक तस्वीर जिसमें भाजपा विधायक और तमाम लोग वहसमें शामिल है और जिप्टी स्थियम विजेश पाठक ने सिटी स्क्यान मशीन का लोकारपन किया और अब बात सुहीर दिव भारती समाज पाठी के मिशन दोहजार चौबिस की बात कर लेते हैं पाठी अध्यक्ष ओम प्रकाश राजपर ने भारतीय जिंता पाठी से गड़बंदन से इंकार कर दिया मव में पार्टी के महिले के समिक्षा बैठक में आए ओम प्रकाश राजपर ने कहा कि हम लोकसभा की बत्त सीटों पर असर रखते हैं और हम अकेले ही चुनाव लड़ने के लिए तयार है इस बाबत अपना कारे कर रहे हैं उन्होंने कहा कि हमारे साथ किसी भी प्रकार का भारतीय जंता पार्टी का कोई गड़बंदन की बात नहीं है हाला कि बिहार में एक रैली के बाद रुख साफ करने की बात भी कही गई है है हम 32 सीटों पर अपना प्रभाव रकते हैं पुरवांचल में 32 सीटों पर प्रभाव रखते हैं कितनी सीटा चाहें कि कोई बात करें तब ना अभी किसी से कोई बात है यह तो सुत्रों के हवाले से जो खबर है कि सरे सर गलत है हमको खुदर नहीं पता है और उन चुनाव ही नहीं लड़ेगा उसको कौन लड़ा रहा है यहीं नहीं पता है अभी हम लोग वंची सोसीत जागरण महाराईली बिहार में करेंगे 7 अक्टूबर को तो 7 अक्टूबर तक फाइनल होगा पकिमपूरी से खबर आ रही है जहां पर युवकों को जंगली हाथियों ने दोड़ा दोड़ा कर भगाया और खटना दुधवा नेशनल पार्क के गैरी फंटा रोड की है दरसल सडक से गुजर रहे ये युवक हाथियों के साथ सेलफी लेने की कोश्विश कर रहे थे किसी तरह युवकों ने भाग कर जान बचाई अब इसका वीडियो वारल हो रहा है तो इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं किस तरीके से हाथियों का जुण इन तीनों युवकों को दोड़ा रहा है दरसल ये लोग हाथियों के साथ सेलफी लेने के लिए रुके थे लेकिन बाद में ये देंजरेस सल्पी इनके लिए ही जानलेवा साबित होने लगी और फिर देख सकते हैं आपके सब्सक्राइब से हाथि इन तीनों युवक को भगाने लगा जौडाने लगा लखीमपूर खीरी के दुद्वा नैश्रल पार्ट के रामपूर में तहसील परीसर में बंदर का आतर्क देखने को मिला है बैनामा कराने आए शक्स के करीब डेढ़ लाख रुपए लेकर फरार हो गया बंदर जिसके बाद तहसील परीसर में अफरा तफरी का महौल मच गया कड़ी मशक्कत के बाद बंदर में इसे वापस मिले पैसे जिसके बाद शक्स ने राहत की सांस ली है बताया जा रहा है कि तहसील परीसर में पहले भी ऐसी घटनाए हो चुकी है तो बैनामा कराने के लिए आए किसान की पैसे लेकर बंदर फरार हो गया जिसके बाद काफी मशक्कत के बाद पैसे मिल पाए देड़ लाख रुपए लेकर फरार हुआ था बंदर यह तहसील ओफिस का मंजर है जहां पर एक बंदर देड़ लाख रुपए किसान के लेकर फरार हो गया था बदायू में दिव्याँ प्रखर ने पेश की मिसाल बिना ट्यूशन बिना किसी कोचिंग के नीड की परीक्षा पास की है कृरोनाकाल में प्रखर के पता का भी देहांत हो गया था जिसके बाद प्रखर की माने प्रखर की पढ़ाई पूरी करवाई थी दो दिन पहले प्रखर को VC Cluster University श्री नगर ने भी समानित किया है लोगों के लिए प्रेड़ना श्रोत बना प्रखर है लोगों से बहुत मिली रजिस्ट्री आफिस में जो हमारे सर थे ए आई जी सर उन्हों ने हमें बहुत हैं करी महां पर हमें एज प्राइवेट बर्कर जॉब दिया और और उसी किया रहा कि हमें फाइनेशली बच्चों की पढ़ाई में रुकाबते तो बहुत थी लेकिन भी धीरे-धीरे करके हल्की सपोर्ट से भी हम आगे बढ़ते रहे उसी वजह से सर इनका चला इना नट्रेल्स करा टिटानस इंटरनेशनल स्कूल से अफिक घर पर ही अपने आपी सेल्फ स्टैडी करके इसको क्लियर कर पाए यह सर कि दरना धाम से इन दिनों रील बनाने क वीडियो जम कर वाइरल हो रहे हैं इसी बीच एक और नया वीडियो सामने आया है जिसमें मंदर के सामने एक युवक एक लड़की की मांग भरता दिख रहा है जिसके बाद अब पुलिस परशासन और मंदर समीती की विवस्ता पर सवाल खड़े हो गए हैं तीर्थ पुरो जिससे मर्यादा का उलंगन ना हो आपको बता दें कि केदार ना धाम से पहले भी ऐसे वीडियो वारन होते रहे हैं जिसको लेकर अब अभियान चलाने का फैस्ट ला लिया गया है पिरिभीत में बस ज्राइवर की लापरवाही से भीशन सड़क हास्ता देखने को मिला जिसमें करीब 6-7 लोग घायल हो गए जिन्हें प्रात्मेक उपचार के लिए जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है बताया जा रहा है कि बस चलाते वक्त ड्राइवर को नींद आ गई थी जिसके चलते ये हाथसा हुआ है बस दिल्ली से नेपाल जा रही थी और बस में करीब 36 यात्री सवार थे गज्रॉला इलाके के एनेश यानि की नैश्रल हाइवे 730 टोल प्लाजा का ये मामला है और अगली खबर जालॉन से है जहां पती संग इलाज कराकर घर लोट रही महिला कुए में गिर जाती है जिसे पुलिस ने चारपाई की मदद से रेस्क्यू कर बाहर निकाला है और महिला को इलाज के लिए CSC नदी गाउं में भरती कराया है हाला कि महिला की हालत नाजुख होने के चलते जिला अस्पताल उरई रेफर कर दिया गया है नदी गाउं थाना शेतर के ग्राम सलईया की खटना है ये खबर यूपी उत्राखंट से आ रही है जहां पर यूपी उत्राखंट समित पूरे उत्तर भारत में भारी बारिश से जन्ट जिवन पूरी तरह से अस्वेस्थ हो गया है पहाडों की रानी मसूरी में तेज बारिश से लोगों का हाल बिहाल हो गया है बारिश ने प्रशासन के दावों की एक बार फिर से पोल खोल कर रख दी है मसूरी दहरादुन मार्गबर राष्टिय राजबाग 707 AJP बैंड के पास भारी मलबा आने से मार्ग बाधिस हो गया है जिससे रास्ते के दोनों और वाहनों की लंबी कतार लग गई है दूसरी और मसूरी के कई जखे प्राक्रितिक नाले बंद होने के कारण बारिश का पानी लोगों के घरों में घुस गया है स्क्रीन पर आप दो तस्वीरे देख सकते हैं कैसे घरों में बारिश का पानी घुसा हुआ है तो वहीं दूसरी तरफ बारिश से रास्ता जाम हो गया है और गाडियों की लंबी कतार देखने को मिल रही है बताने की मौसम विभाग द्वारा अगले 48 घंटे में भारी बारिश की चेता भी जारी की गई है जिसके बार जिला प्रशासन द्वारा रेड अलर्ट जारी कर दिया गया है वहीं स्थानी प्रशासन और आपदा प्रबंधन की टीन को भी सतर्क करने के निर्देश दिये गए हैं जिससे कि अगर किसी प्रकार की कोई आपदा घटित होती है तो उसे तक्ताल निपटने के लिए कारिवाही कर लोगों को राहत पहुचाई जा सके तो तस्वीरे आपके सामने हैं जहां एक तरफ घरों में घुसा पानी और वहीं दूसरी तरफ सड़कों का बदहाल देखने को मिल रही है एक तरफ जहां नाले का गंदा पानी घरों में घुस रहा है लोगों को परेशान कर रहा है वहीं दूसरी तरफ सड़कों पर लंब जाम लगा हुआ है आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं वही शाजापुर में भी बारिश का कहर देखने को मिला उतराखन के विलासपुर से सुखवीर एग्रोधान लेकर जा रहा ट्रक दिल्ली पलियार स्टेट हाइवे पर तेज बहाव के कारण ट्रक फस गया ट्रक में ड्राइवर और क्लीनर भी फस गई और ड्राइवर और क्लीनर को जान बचाने के लिए ट्रक की छट पर बैठना पड़ा बता दे कि वर्तमान समय में भी पी एस एच एल स्टेट हाइवे पर चोड़ी करण का कारे चल रहा था जिसके चलते भैसी नदी की पुल को शतिग्रस्ट कर दिया गया था और वहनों के निकलने के लिए नदी से होकर अस्थाई मार्ग बनाया गया था ट्रक के फसने के बाद सूचना पर फायर ब्रिगेट के अधिकारी पहुचे लेकिन फायर ब्रिगेट के पहुचने से पहले ही ड्राइवर और कंडक्टर को ग्रामिनों ने बचा दिया उधर फायर ब्रिगेट के अधिकारी ने चेतावनी दी जब तक नदी का पानी कम नहीं होता तब तक कोई भी वाहन इधर से ना निकाली जाए गंगा नदी के बीच खाली जमीन पर पहुंचने कावड़ी अचानक पानी बढ़ने से बुरी तरह से फस गए गणी मत रही कि मौके पर मौझूद जल पुलिस ने तवरित कारिवाई करते हुए चारों कावड़ियों को बचा लिया हाई द्वार में बड़ी संख्या में कावडिये पहुँच रहे हैं पुलिस ने रस्ती लगा कर रखी है और बार-बार रस्ती पार नहीं करने की अपील कर रही है लेकिन फिर भी लोग रेलिंग फाद कर गंगा में स्टंट करने के लिए पहुँच रहे हैं दो तस्वीरियां आपके सामने इस वक्त एक तरफ जहां बचाव करता कावडियों को बचाने में लगे हुए हैं और आप दूसी तरफ देख सकते हैं कि किस तरीके से पानी का जलस्तर बढ़ा हुआ है अचानक पानी बढ़ने से लोग वहां फस गए और फिर उन चारों काव बुलन शहर की कर लेते हैं जहां महिला ने छेडशार का किया विरोध तो दबंग ने महिला को गाल काट लिया महिला की गाल काट लिया बता देगी घर में महिला को अकेली देखकर घर में घुसकर दबंगों ने छेडशार शुरू कर दी थी और अब जब महिला ने छेडश होई है यह पूरा मामला रामघाट शेत्र के रत्वा नगला का है जहां आप देख सकते हैं कि कि इतने बुरे तरीके से महिला के गाल काटे गए हैं जौनपूर में पांच लोगों को एक साथ एक कमरे में पूलिस की शुरुवाती जाच के मुताबिक शक्स ने पत्मी और तीन बच्चों की हत्या करने के बाद अपने आपको भी फांसी से लगा कर आत्म हत्या कर ली घटना मडियाहू तहसील जैरामपूर गाओं की है घटना की वजह पता नहीं लग पाई है फिलहाल पूलिस मामल की जाच में जुटी होई है तो जौनपूर में एक परिवार के पाचों लोगों ने लोगों की शफ ब्रामद हुए है जौनपूर की वार्दात है जहां ये आशंका जताई जा रही है कि एक शक्स ने अपनी ही पत्नी और अपने बच्चों की हत्या करने के बाद खुद को भी फांसी लगा ली और आत्महत्या कर ली फिलहाल अभी आत्महत्या या फिर इन हत्याओं की कारण का पता नहीं चल पाया है पुलिस तफ्तीश में जुटी होई है घटना की वज़े अभी तक नहीं पता लग पाई है फिलहाल पुलिस मामले की जाच में जुटी होई है और तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरीके से प्रशासन की टीम वहां जुटी हुई है और ये मामले के बारे में जानने की कोशिश कर रही है कि आखर इन हत्याओं का कारेंट क्या था मिरेट में हुए सडक हाथसे में पूरू क्रिकेटर प्रवीन कुमार बाल बाल बच गए उनकी गाड़ी तो बेकाबू टेंकर ने जोड़ दार चक्कर मार दी है हाथसे के बाद गाड़ी शतिग्रस्त हो गई हाथसा कमिश्टरी अवास के पास हुआ भीड में कंटेनर चालब को दबोच कर पुलिस के हवाले कर दिया तो पूर क्रिकेटर प्रवीन के हालत अभी बिल्कुल स्वस्त बताई जा रही है खत्रे से खाली बताई जा रही है सड़क हाथसे में बाल बाल बचे पूर क्रिकेटर प्रवीन कुमार राइपरेली में खराब सड़क को लेकर कॉंग्रेस ने हला बोल दिया है और सड़क पर गड़ों को लेकर आए दिन हाथसे के विरोध में प्रदर्शन किया कॉंग्रेस ने P.W.D. अधिकारी को हाथसे का जिमेदार बताया कॉंग्रेस कारेकरताओं ने कहा शिकायत के बाद भी P.W.D. विभाग ने अब तक सड़क की मरमद नहीं कराई तो कॉंग्रेस ने P.W.D. अधिकारियों पर बड़ा सवाल उठाया है और लापरवाही करने का आरोप लगाया है गड़े होने की वजए से लोगों को आवजाही में परिशानी हो रही है जिसको लेकर कॉंग्रेस के कारेकरताओं परदर्शन कर रहे हैं और साथी साफ इन तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस तरीके से धान की फसले लगाई जा रही है गड़ों पर ये कॉंग्रेस का बड़ा प्रदर्शन देखने को मिल रहा है अधिकारियों पर लापरवाही का आरोप लगाया गया है गड़े होने से आए दिन परिशानिया होती रहती हैं एक्सिडेंट्स होते रहते हैं जिसको लेकर कॉंग्रेस ने अब जाकर के प्रदर्शन शुरू कर जाती है जिसके बाद फैक्टरी में अफ्रा तफ्री का महौल मत जाता है कंपनी में मौजूद लोगों ने किसी तरह से खिड़की से खूद कर अपनी जान बचाई बाद में कड़ी मश्रक कर के अबाद आग पर काबू पाया गया फिलहाल आग में किसी के हता हात होने की ख स्पीर देख सकते हैं कि एक फैक्टरी में आग लग जाती है और किसी भी तरीके से लोगों ने अपना बचाग कर लिया कि एक स्पाइब कर देखा गया कि इस्तानिय लोगों ने आग को बचा दिया था और कोई भी इसमें और कोई भी इंजुरी इसमें या कोई भी इसमें जन्हानी नहीं और अब बात उन्नाव की कर लेती हैं जहां पुलिस के हत्य चड़ा तसकरी करने वाला अंतराजी गिरों के 6 शातिर अपरादी उन्नाव की दही पुलिस और और एंटी नार्कोटेक्स टास्क फोर्स की टीम ने कारवाई की और एक कंटेनर से करीब एक सो अठानुए फिलो गांजा बरामत किया गया साथी 6 तसकरों को गिरफतार कर लिया गया बरामत गांजा की कीमत करीब पच्छास लाख रुपए बताए जा रही है वहीं गिरफतार तसकर गाजयाबाद का नौज एवं राजस्तान के जहने वाले बताए जा रही है और अब बात महंगाई की कर लेते हैं महंगाई की मार हर किसी को पढ़ रही है पूरे देश में सबजियों के दामों में आख लगी हुई है मुरादाबाद की सबजी मंडी में भी सबजियों के दाम बहुत जादा बढ़े हुए हैं जिससे ग्राहक और दुकांदार दोनों परेशान हैं यहां टमाटर और गोबी एक सो साट रुपए किलो हो गए हैं तो अधरक तीन सो पचास रुपए किलो पहुँच गया है मटर की अगर बात करें तो सो रुपए किलो है और लौकी, तुरई, परमल और भिंडी भी साट रुपए किलो से कम नहीं मिल रही है जिससे लोगों के किचिन का बजट बढ़ गया है और खाने का स्वाद फीका पढ़ गया है तो लगतार हो रही बारिश से सब्जियों के दाम में बहुत बढ़वातरी हुई है, इस जाफा हुआ है जिसकी वज़े से मार्केट में भिंडियों के या फिर हम कहें अन्य सब्जियों के दाम बहुत जादा बढ़ गाए है और लोगों को इससे खास परिशानी हो रही है बहुत जादा पढ़ ला है गरीवाजियों सब्जियों सब्जी खाई का बढ़ी आएगा बढ़ादा कि सब्जी मंडी में सब्जी कमी होने भी वज़े से बढ़ादा कि सब्जी मंडी में सब्जी यों के भाव आसमान चू रहे है इसकी क्या वज़ा है यहां जो सब्जी बिख्रेता है उसे हम बात करके सब्जी के दाम है वो क्यों बढ़े हुए हैं आजकल बहुत लेगे हैं पीछे से हर चीछ में हाई है इस नहां पर भी में हाई है अचा जो फुल गोबी है तमाटर है वो कितने रॉपके लिख्या गोबी है तुल गोबी है तो यहां अच्छा और जो मट्र की फली है और सब्जी घंजी थे हैं उन्पिकinta स्वच्ण और मट्र की प्ली है या और सब्जी उनके क्या दाम है उसर पे बिख्याय हुए पाद पेले इसमें फेले वाले नहीं जो तो यहां आ रहा है कि राक तेल में तो ज्यादा कुछ असन नहीं पड़ा लेकिन बस लोग जवासे को लेते तो बढ़ा ही तो गाजर बगएरा क्या भाविए तो पचास साथ किलो किलो के यहां पर जो सब्जियां हैं वो चाहे पुरही हो या कुल गोबी हो या टमाटर हो हर सब्जी के दाम बढ़े हुए हैं और इससे गिराक और भुकानदार हो लो परेशान हैं परेदर रह्मान इन्स नेटवर्क की परदवार दोड़ाएं एबी पी गंगा खबर आपकी जबाँ आपकी